सब्सक्राइब करें हमारा चैनल study test today और लेटेस्ट वीडियो के लिए इस बेल आइकन को दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel study test today में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, हम लोग science का प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आप लोग प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे तो आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी, जो एग्ज़ाम में हेल्पफुल होगा। तो देखिए फ्रेंड्स तो देखिए फ्रेंड्स हमारा पहला क्वेश्चन, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो फ्रेंड्स, आपको कम से कम पाँच सेकंड मिलेंगे, पढ़े होंगे तो आंसर देने का प्रयास जरूर कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम लैमार्क एवं ट्रेविनेरस वैज्ञानिक थे, वो किए थे। तो ऑप्शन हमारा बी सही हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, जो अरस्तु हैं जीव विज्ञान के जनक हैं। तो फ्रेंड्स कंफ्यूज मत होइएगा, अच्छे से समझ लीजिएगा। और देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन, चिकित्सा शास्त्र के जनक किसे कहा जाता है? भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, चिकित्सा शास्त्र के जनक हिप्पोक्रेट्स को कहा जाता है। तो ऑप्शन हमारा बी सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है भी, अच्छे से समझ लीजिएगा। अरस्तु के बारे में भी बताए हैं फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो देखिए फ्रेंड्स, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन पैथोलॉजी। तो ऑप्शन हमारा ए सही हो जाएगा, पैथोलॉजी। इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। और देखिए और देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन, कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा कहलाती है, मतलब क्या कहलाती है फ्रेंड्स? जितने भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, और आप हमारे चैनल में हमेशा जुड़े रहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, कीटों में जो कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा होती है वो एंटोमोलॉजी होती है। तो ऑप्शन हमारा ए सही हो जाएगा, एंटोमोलॉजी। और देखिए फ्रेंड्स, जो ऑर्निथोलॉजी है इसमें पक्षियों का अध्ययन होता है। तो इम्पोर्टेंट है ऑर्निथोलॉजी, पक्षियों का अध्ययन। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन, ट्यूबरकुलोसिस रिसर्च सेंटर कहाँ है? भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, इसको अच्छे से समझ लीजिएगा।
तो friends tuberculosis research centre Chandigarh में है, तो तो चंडीगढ़ में, तो ऑप्शन हमारा ए सही हो जाएगा, चंडीगढ़। और देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन मधुमक्खी पालन संबंधित है। तो देखिए फ्रेंड्स मधुमक्खी पालन संबंधित है किससे? तो एपीकल्चर। तो हमारा ऑप्शन बी से हो जाएगा, एपीकल्चर इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। और देखिए जो सेरीकल्चर है इसमें रेशम कीट पालन का अध्ययन होता है। और देखिए जो हॉर्टिकल्चर है इसमें वनस्पतियों का अध्ययन होता है हॉर्टिकल्चर में। सबसे इम्पोर्टेंट देखिए इसमें फ्रेंड्स जो विटीकल्चर होता है इसमें अंगूरों का अध्ययन होता है, अंगूरों का अध्ययन और उत्पादन दोनों का अध्ययन होता है इसमें। तो विटीकल्चर में इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स, इसको अच्छे समझ लीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला question, centre for advance technology कहाँ स्थित है? तो देखिए friends centre for advance technology यह इंदौर में स्थित है, तो ऑप्शन हमारा ए से हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन हमारा है, देखिए भूकंपों का अध्ययन क्या कहलाता है? इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन है सभी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए फ्रेंड्स भूकंपों का अध्ययन क्या कहलाता है? सिस्मोलॉजी। तो ऑप्शन हमारा बी से हो जाएगा, सिस्मोलॉजी। और देखिए फ्रेंड्स जो एंथ्रोलॉजी है इसमें क्या होता है? तो एंथ्रोलॉजी में पुष्पों का अध्ययन होता है, पुष्पों का अध्ययन एंथ्रोलॉजी। और देखिए फ्रेंड्स जो एपिग्राफ होता है इसमें शिलालेखों का अध्ययन होता है, शिलालेख। तो अच्छे समझ लीजिएगा, एपिग्राफ में शिलालेखों का अध्ययन होता है, तो सबको अच्छे समझ लीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन, आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक लीनियस को कहा जाता है, तो ऑप्शन हमारा बी से हो जाएगा। और देखिए क्लोज क्वेश्चन है फ्रेंड्स। और देखिए केवल वनस्पति विज्ञान कहेगा, वनस्पति विज्ञान का जनक तो थियोफ्रेस्टस हो जाएंगे, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगर आधुनिक वनस्पति विज्ञान कहेगा तो लीनियस, केवल वनस्पति विज्ञान का जनक कहेगा थियोफ्रेस्टस हो जाएगा। तो अच्छे समझ लीजिएगा। और देखिए फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट है टी एच मार्गन, यह आधुनिक आनुवंशिकी का जनक है। इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स टी एच मार्गन आधुनिक आनुवंशिकी, तो इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स।
और अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? अभी बताए थे ऊपर फ्रेंड्स, शायद आपको याद ही होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, जंतु विज्ञान का जनक अरस्तु को, तो ऑप्शन हमारा ए से हो जाएगा। और बताए थे फ्रेंड्स हिप्पोक्रेट्स चिकित्सा शास्त्र के जनक हैं। और फ्रेंड्स देखिए माइकेली कवक विज्ञान के। तो फ्रेंड्स देखिए अच्छे से इसको तो या, सिंपल याद कर सकते हैं, जो माइकेली हैं यह कवक विज्ञान के जनक हैं। तो इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स, सभी इम्पोर्टेंट है। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन, ट्रेड मिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स ट्रेड मिल टेस्ट यह गुर्दा से संबंधित होता है, तो ऑप्शन हमारा सी से हो जाएगा, गुर्दा। और देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला question, important question, Homo sapiens किसका वैज्ञानिक नाम है? इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स होमो सेपियंस मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है, तो ऑप्शन हमारा सी से हो जाएगा, होम होमो सेपियंस मनुष्य। और देखिए बाघ का पैंथरा टाइग्रिस, जो बाघ का वैज्ञानिक नाम है पैंथरा टाइग्रिस। और देखिए फ्रेंड्स जो मेढक का वैज्ञानिक नाम है राना टिग्रिना। इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, सबको अच्छे समझिएगा, मेढक का वैज्ञानिक नाम राना टिग्रिना। और देखिए फ्रेंड्स जो कमल का, एक तो अक्सर एग्जाम में पूछ देता है, कमल का वैज्ञानिक नाम नेलुम्बो न्यूसीफेरा। अच्छे से समझ लीजिएगा, कमल का वैज्ञानिक नाम नेलुम्बो न्यूसीफेरा, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन, स्वप्नों का अध्ययन कहलाता है, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, तो अच्छे से सॉल्व करिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स स्वप्नों का अध्ययन आरिनोलॉजी, तो ऑप्शन हमारा सी से हो जाएगा, आरिनोलॉजी, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। और देखिए क्रोमेटोलॉजी क्या होता है फ्रेंड्स, तो इसमें जो होता है फूलों के रंगों का अध्ययन होता है, जो फूलों का रंग होता है कई प्रकार के, तो उसका उसमें अध्ययन किया जाता है, तो फूलों के रंगों का अध्ययन क्रोमेटोलॉजी होता है, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसको भी देख लीजिए। इथोलॉजी में क्या होता है, तो इसमें जीवों के प्रजाति के गुणों का अध्ययन होता है, इथोलॉजी। और फ्रेनोलॉजी में देख लीजिए फ्रेंड्स, इसमें खोपड़ी का अध्ययन होता है, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, सबको अच्छे समझ लीजिएगा। और अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स।
तो देखिए फ्रेंड्स, केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान यह लखनऊ में है, तो ऑप्शन हमारा ए से हो जाएगा, लखनऊ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन, फलों का अध्ययन कहलाता है, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, तो फटाफट बताइए फ्रेंड्स। तो देखिए फलों का अध्ययन पोमोलॉजी, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और मायोलॉजी में देखिए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, इसमें मांसपेशियों का अध्ययन होता है मायोलॉजी में, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। और कार्डियोलॉजी में क्या होता है, इसमें हृदय रोगों का अध्ययन होता है कार्डियोलॉजी में, हृदय रोगों का अध्ययन कार्डियोलॉजी। और देखिए फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट है, हिस्टोलॉजी में क्या होता है फ्रेंड्स, तो इसमें ऊतक जो टिश्यू होते हैं उसका अध्ययन होता है। तो हिस्टोलॉजी में ऊतक जो टिश्यू होते हैं तो उसका अध्ययन होता है, तो हिस्टोलॉजी में हो जाएगा। और फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन देखिए, मानव विकास का अध्ययन कहलाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो देखिए मानव विकास का अध्ययन एंथ्रोपोलॉजी, तो ऑप्शन हमारा बी से हो जाएगा, एंथ्रोपोलॉजी। और देखिए फ्रेंड्स आर्निथोलॉजी में पहले बताए थे पक्षियों का अध्ययन। और फ्रेंड्स देखिए सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है गायनोकोलॉजी, इसको तो अच्छे समझ लीजिएगा। गायनोकोलॉजी में क्या होता है देखिए फ्रेंड्स, तो इसमें जो होता है स्त्रियों के रोगों का अध्ययन होता है गायनोकोलॉजी में, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, यह रेलवे का क्वेश्चन है, रेलवे में आया हुआ क्वेश्चन है, तो अच्छे समझ लीजिएगा। गायनोकोलॉजी स्त्री रोगों का अध्ययन। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन, ऑस्टियोलॉजी में किसका अध्ययन होता है, भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स ऑस्टियोलॉजी में हड्डियों का अध्ययन होता है, तो अस्थियों का, तो ऑप्शन हमारा डी सही हो जाएगा, अस्थियों। और देखिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ है, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान यह कटक, तो ऑप्शन हमारा सी से हो जाएगा, तो कटक। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन, केचुआ पालन का अध्ययन है, क्या कहलाता है फ्रेंड्स केचुआ पालन का अध्ययन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए फ्रेंड्स केचुआ पालन का अध्ययन वर्मी कल्चर, तो ऑप्शन हमारा ए से हो जाएगा, वर्मी कल्चर।
और देखिए विटीकल्चर बताए थे, अंगूरों का अध्ययन, अंगूरों के उत्पादन का अध्ययन विटीकल्चर। देखिए इंपॉर्टेंट है पेडोलॉजी। तो देखिए फ्रेंड्स पेडोलॉजी में क्या होता है, तो इसमें मिट्टी का अध्ययन होता है, मिट्टियों का अध्ययन पेडोलॉजी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, सबको अच्छे समझते चलिए। और देखिए फाइकोलॉजी आपको तो कई बार बता चुके हैं, फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन। और देखिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन, कीटों का अध्ययन कहलाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो देखिए कीटों का अध्ययन, तो देखिए फ्रेंड्स कीटों का अध्ययन एंटोमोलॉजी, तो ऑप्शन हमारा सी से हो जाएगा, एंटोमोलॉजी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। और देखिए जो सा, सारोलॉजी होता है इंपॉर्टेंट है, छिपकलियों का अध्ययन होता है सारोलॉजी में। तो सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स।